अयोध्या कांड की ये जो प्रारंभ की चौपाइयाँ हैं बंधु माताओं, इसमें अधिकांश लोगों के घरों में रामचरित मानस होगा। ऐसा कोई है क्या जिनके घर में रामचरित मानस नहीं है? ऐसा कोई है जिसके घर में मानस नहीं है? अच्छा, सबके घर में है। अच्छा ये बताओ, किसके घर में लाल कपड़े से बांध के रखा है? हाथ उठाओ जिनके घर में लाल कपड़े से। अच्छा ठीक, नीचे करो। अब ये बताओ किनका किनका लाल कपड़ा कभी कभी खोला जाता है? अच्छा, संख्या कम हो गई। तो वो लाल कपड़ा में बांध के रखने वाला कोई यंत्र नहीं है, उसको खोल के कभी कभी धूल झाड़ के उसको पढ़ना चाहिए। हम्म हम्म समाचार पत्र हम लोग कई घंटे पढ़ते हैं, कुछ लोग तो कई कई समाचार पत्र पढ़ते हैं। कई लोगों के घर मैंने देखा है पेपर देने वाला सुबह आता है तो इतना मोटा पेपर ऐसे फेंक के चला जाता है। तो मैं सोचता हूं इनके घर कोई सिविल की तैयारी करता होगा, कोई I S P C S का बच्चा होगा। तो वहां ऐसा तो कुछ नहीं दिखा, घर के लोग बारी बारी से सारा समाचार पत्र चाटते हैं। हम समझ नहीं पाए ये चाटते क्यों हैं। अच्छा, जान ही लोगे कि दुनिया में ये हो गया तो करोगे क्या? मान लो जान गए ये हुआ, करोगे क्या? तो मेरा निवेदन है कि अनावश्यक समय खराब करने की अपेक्षा जब भी समय मिले तो मानस की चौपाइयों का पाठ होना चाहिए। और अयोध्या कांड की इन मांगलिक चौपाइयों के संदर्भ में मैं विशेष निवेदन कर रहा हूं। बंधुओं माताओं, अयोध्या कांड के प्रारंभ की इन मांगलिक चौपाइयों को जो गाता है, जो पढ़ता है, मैं ये तो नहीं जानता हूं कि इसको गाने से, इसको पढ़ने से, इसका नित्य पाठ करने से आपके घर में पैसा कितना आएगा, आपके घर में धन कितना आएगा, आपके घर में संपत्ति कितनी आएगी, ये तो मैं नहीं जानता हूं। लेकिन इतना जरूर विश्वास के साथ व्यासपीठ से निवेदन कर सकता हूं कि अयोध्या कांड की मांगलिक चौपाइयों का जो नित्य बड़े भाव से पाठ करता है, उसके घर में कभी गरीबी नहीं आ सकती, उसके घर में कभी दरिद्रता नहीं आ सकती है। जो भी पांच सात चौपाइयां हैं, इतनी मांगलिक हैं, इतनी मांगलिक चौपाइयां हैं। जब भगवान अपने भाइयों के साथ विवाहित होकर जनकपुर से अयोध्या आए हैं, अयोध्या कैसी है, एक बार मेरे साथ गाइए।
जब तेरा ब्याही घर आए, जब तेरा ब्याही घर आए, नित नव मंगल मोद बधाए, नित नव मंगल मोद बधाए। भुवन चारि दस भूधर भारी, भुवन चारि दस भूधर भारी, सुकृत मेघ बर सही सुख बारी, सुकृत मेघ बर सही सुख बारी। रिद्धि सिद्धि संपत्ति नदी सुहाए, रिद्धि सिद्धि संपत्ति नदी सुहाए, उमगे अवध अम बुद्धि कहूँ आए, उमगे अवध अम बुद्धि कहूँ आए। कहीं न जाए कछु नगर विभूति, कहीं न जाए कछु नगर विभूति, जनु एतनिया भी रच कर तोती, जनु एतनिया भी रच कर तोती। सब वेद सब पुर लोग सुखारे, सब वेद सब पुर लोग सुखारे, रामचंद्र मुख चंदो निहारे, राम चंद मुख चंदो निहारे।
नित्योत्सवो नित्य सौख्यो नित्य श्री नित्य मंगल। बंधुओं माताओं, इतना आनंद है, इतना आनंद है अयोध्या में कि सुकृत मेघ, दर्शन करिए, पुण्यों के मेघ दिन रात वर्षा कर रहे हैं। सुकृत मेघ बरसहि सुख बारी, सुख की वर्षा कर रहे हैं अयोध्या में पुण्यों के मेघ। और जानते हो ये पुण्यों के मेघ छाए कब थे? अयोध्या में जो पुण्यों के मेघ सुकृत जो हैं, वो जो आज वर्षा कर रहे हैं सुख की, वो छाए कब थे? पहले मेघ छाएंगे तब न वर्षा होगी। तो ये मेघ छाए थे जब भगवान कौशल्या माँ के गर्भ में आ गए। जा दिन ते हरि
कर भाई आए, जा दिन ते हरि कर भाई आए, सकल लोक सुख संपत्ति छाए, सकल लोक सुख संपत्ति छाए।
वो मेघ तब छा गए थे जो आज बरस रहे हैं, जब भगवान कौशल्या माँ के गर्भ में आए। आज सुकृत मेघ बरसही सुख बारी, और सुख की जब वर्षा हुई तो परिणाम रिद्धि सिद्धि संपत्ति आदि नदियों में बाढ़ आ गई। रिद्धि सिद्धि संपत्ति आदि नदियों में बाढ़ आ गई। बंधुओं माताओं, किसी ने गोस्वामी जी से पूछा, बाढ़ का जल तो समुद्र में जाता है, तो ये जो रिद्धि सिद्धि संपत्ति आदि नदियों में बाढ़ आई, तो इन नदियों के बाढ़ का जल किस समुद्र में गया? तो गोस्वामी जी कह रहे हैं, कोई हिंद महासागर में, किसी प्रशांत महासागर में, किसी अरब महासागर में इन नदियों का जल नहीं गया। तो पूछा फिर गया कहां? तो बाबा ने कहा, रिद्धि सिद्धि संपत्ति आदि नदियों में जो बाढ़ आई है, उस बाढ़ का जल अयोध्या रूपी समुद्र में आके समा गया है। अयोध्या में इतना आनंद है, अयोध्या समुद्र हो गया।